किलो चानल उटने के मामले में पुलिस इंस्पेक्टर दरोगा समेत साथ लोगों को गिरफतार करने का मामला अभी भी ठंडा नहीं हुआ था पिख परुखबात के कमाल गंज थानी में तयनाते एक दरोगा का चोरी के मोटर सैकल चलाते वे वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है जोरी हुई बाई ज काफी समय से प्रटा भडरते वे नजतल आ रहे हैं जानकारी के निसार बाइक मालिक ने शनिवार को स्पी को प्रात्ना पत्र भेजा इसमें बताया कि 15 नॉवंबर 2019 को लोहिया महिला अस्पताल के बाहर खड़ी एक उसकी बाइक छोरी हो गई थी और इस मामले में शहर कोत्वाली में मुकदमा भी दर्श कराया गया था विवे कंच थानी में तैना दरोगा जी कैलास बाबू चोरी की मोटर साइकल काफी समय से चला रहे हैं सोशल मीडिया पर दरोगा के बाइक चलाते वे वीडियो भी वाइरल हुआ है और जानकारी होने पर रागवेन ने अपने परचित को भेज कर थाने में खड़ी बाइक को दिक्षक डॉक्टर संजे कुमार ने बताया कि विगत तीन जून को ये बाइक आर्पी डिक्री कॉलेज के पास से लावारिस हालत में खड़ी पाई गई थी जिसे थाने में दाखिल किया गया है पाई पता चला जानतारी मेरी मेरिंग बाइट फुस्वार कमाल ने खाने में तेलाज बाबु क्या है माँ दरोर हो अंगे अब यह हमें जानतारी नहीं है क्या है तो जिगारी है प्रेजना है कब ली थी तो अमने 278 मेरी थी नमर बता है क्यों ने रहिए एक दोड़ा उने 277 में स्वाइब जिसमें दोगा की जब जी के दोर आट चोरी की बुटा साखिल चलाना बताया है है इस समय में वगत करना है कि एक मोटर साइकिल लुहिया हॉस्पितल से दोजार उनीस में चुरिवी थी थाराचित प्रोखावाद में इस समय में तत्कार ने फ्रफजित कर दिया गया था वही मोटर साइकिल दिदांग 3-6-32 को आर्पी डिगरी कॉर्रेस के पास बरावद ह थाराचित कायम कमार्गन में वो मोटर साइकिल समंदी समस्पिक्टर द्वारा लाके थारा कमार्गन में नहीं साथ आखिल किया गया है और नहीं से विद्धिकर रखी जादी है